Maggi तो बहुत बार बना के आप लोगों ने खाई होगी, लेकिन आज हम बनाएँगे cheese maggi, बहुत ही टेस्टी और कोई भी ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत सिंपल तरीके से बनाएँगे, लेकिन फटाफट और टेस्टी बनाएँगे। हेलो एवरीवन, मैं साधना और बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल Yummy pakao Yummy khao and Vlog। तो ये cheese maggi है, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ एक पैकेट Maggi, फैमिली पैकेट है ये। अब इस पैकेट को हम खोल लेंगे और पूरी फैमिली के लिए मैं बना रही हूँ। इसमें चार लेयर रहता है, तो इसको अच्छे से खोल लेंगे और इसका मसाला निकाल लेंगे और पैकेट से हम Maggi को भी निकाल के अलग कर लेंगे। बच्चों का डिमांड था कि मम्मी Maggi बनाओ, लेकिन cheese डाल के बनाओ। मैंने चलो बनाती हूँ cheese maggi. तो आप लोग देखिए मैंने किस तरीके से बनाया है cheese maggi. तो यहाँ पे मैं सभी Maggi को निकाल ली हूँ और इसमें मसाले का भी पैकेट है, तो ये मसाले हम यूज़ करेंगे Maggi बनाने में। तो इसको खोल के मसाले को अलग प्लेट में निकाल ली हूँ मैं। तो यहाँ पे गैस पे मैं रखती हूँ एक बड़ा सा कढ़ाई, इसमें एक चम्मच मैं तेल डाल दी हूँ और इसमें मैं डालूँगी प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज को काट के डाल दिया है और तीन से चार हरी मिर्च को भी डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज की मात्रा मैं कम ही डाली हूँ, एक छोटा सा प्याज ही डाली हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं एक टमाटर को काट के डाल दी हूँ। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब प्याज लाल हो गया था ना, अच्छे से भून गया था, उसके बाद हमने टमाटर में इसमें ऐड किया है। तो अब इसमें मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और वन बाई फोर्थ भाग मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी डाला है इसलिए लाल मिर्च पाउडर कम डाला है। अब इसमें Maggi मसाला जो पैकेट में दिखाई थी वो सब डाल देंगे Maggi मसाला को। और इसमें मैं दो से तीन चम्मच पानी भी डाल दी हूँ और इसको अच्छे से हम भून लेंगे मसाले को। तो स्लो आंच पे ही हम भून लेंगे और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा तो इसको हम मैश कर लेंगे टमाटर को मसालों के साथ ही। तो मसाले अच्छे से भून चुके हैं और मैंने टमाटर को भी अच्छे से मैश कर लिया है। इस तरीके से हम दबा दबा के उसको मिक्स कर लेंगे। तो मसाले बहुत अच्छे तरीके से भून चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पे मैं चार ग्लास पानी डाली हूँ, क्योंकि Maggi का जब पैकेट हम निकालते हैं तो उसमें चार पार्ट रहता है, तो इसलिए मैंने चार ग्लास पानी डाला है। अब ये पानी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ।
जिससे मसाले और पानी अच्छे से घुल मिल जाए। अगर आपको जूसी चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। अगर जूसी कम चाहिए या नहीं चाहिए तो थोड़ा सा पानी कम कर सकते हैं, लेकिन ये पानी सफिशिएंट है। अब इसमें Maggi को डाल देंगे। तो मैं तोड़ के नहीं डाल रही हूँ, मैं पीस में ही डाल दे रही हूँ। ये जब उबलेगा तो अपने आप ये सॉफ्ट होके अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से सभी Maggi को डाल देंगे। और कुछ टूट गए थे तो उसके ऊपर से भी डाल दी मैं। अब इसमें नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसको चारों तरफ से मिक्स कर लेंगे। इसमें नमक अच्छे से मिक्स हो जाए और Maggi को हम पलट देंगे। जब ये पानी गर्म होगा ना तो अपने आप ये अलग हो जाएगा Maggi. तो इसको पलट के हम पका लेंगे। अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा कैसे लगा आप लोगों को, और मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो देखिए अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुका है और ये पूरा निकल भी गया, फैल गया। इसको हम मिक्स कर लेंगे और इसको हम अच्छे से पका लेंगे। जब Maggi पक जाए, मैं थोड़ा सा जूसी ही रखी हूँ, पूरा ड्राई नहीं की हूँ। अगर आप चाहें तो इसको ड्राई भी कर सकते हैं पूरा। तो देखिए Maggi बिल्कुल पक चुका है। अब इसके ऊपर से मैं cheese ग्रेट करके डाल दे रही हूँ और cheese डालने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे मैं cheese को ग्रेट कर दे रही हूँ। आप कोई भी cheese जो आपको पसंद हो वो ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा सा cheese का क्यूब लेके उसको ग्रेट कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से फैला देंगे चारों तरफ या मिक्स भी कर देंगे इसमें। इसमें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि ये बिल्कुल बन के हो चुका है रेडी। ये देखिए Maggi बन गया ना, ये मिस और टेस्टी था। तब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे प्लेट में निकाल ली हूँ और थोड़ा सा जूसी ही है ये। अब इसके ऊपर से भी मैं ग्रेट कर दे रही हूँ cheese को। ये हल्का गर्म है अभी, तो गर्म गर्म पे ही हम इसे ग्रेट करेंगे ना तो ये थोड़ा सा मेल्ट जैसा हो जाएगा, तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में। आप लोग भी बनाइए इस तरीके से और इन्जॉय कीजिए, बहुत ही टेस्टी cheese Maggi. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.